deepfake के शिकार पीएम मोदी ने एआई को दी चेतावनी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चेतावनी दी कि deepfake एक बड़ा संकट पैदा कर सकता है और हमारे जैसे विविधतापूर्ण समाज में असंतोष की आग भी भड़का सकता है। deepfake बनाने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता के दुरुपयोग को चिन्हित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को कहा कि उन्होंने गरबा करते हुए अपना एक रूपांतरित वीडियो भी देखा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैंने अपना deepfake वीडियो देखा जिसमें मैं गरबा कर रहा हूं, लेकिन वास्तविकता यह है कि मैंने अपने स्कूली जीवन के बाद गरबा नहीं किया है। राष्ट्रीय राजधानी में भारतीय जनता पार्टी के दिवाली मिलन कार्यक्रम में पत्रकारों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, किसी ने मेरा deepfake वीडियो बनाया है। मोदी ने यह भी चेतावनी दी कि deepfake एक बड़ा संकट पैदा कर सकता है और हमारे जैसे विविधतापूर्ण समाज में असंतोष की आग भी भड़का सकता है। प्रधानमंत्री ने पत्रकारों से कहा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के माध्यम से उत्पादित deepfake के कारण एक नया संकट उत्पन्न हो रहा है। समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग ऐसा है जिसके पास कोई समानांतर सत्यापन प्रणाली नहीं है। मोदी का यह बयान अभिनेत्री rashmika मंदाना के एक deepfake video के इंटरनेट पर वायरल होने के कुछ दिनों बाद आया है। मूल वीडियो को एक ब्रिटिश भारतीय प्रभावशाली व्यक्ति का बताया गया था, जिसका चेहरा मंदाना के चेहरे के साथ संपादित किया गया था। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रौद्योगिकी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा था कि deepfake नवीनतम और गलत सूचना का अधिकतम खतरनाक और हानिकारक रूप है, जिससे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को निपटने की जरूरत है। उन्होंने डिजिटल धोखाधड़ी से संबंधित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के कानूनी दायित्वों और I T नियमों का भी हवाला दिया। इस महीने की शुरुआत में केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और I T मंत्रालय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि वे भारतीय कानून के अनुसार गलत सूचना और deepfake को खत्म करने के लिए कार्य करें। मंत्रालय के दो पत्र दिनांक छह और सात नवंबर फरवरी में भेजे गए deepfake पर सलाह के अनुवर्ती के रूप में मंत्रालय के साइबर कानून प्रभाग द्वारा जारी किए गए थे। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों को सूचना प्रौद्योगिकी दो हज़ार इक्कीस के तहत उनके दायित्वों की याद दिलाई। deepfake के शिकार पीएम मोदी से जुड़ी इस अहम वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।